हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल workingwomanskitchen में। आजकल गर्मी का मौसम है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो इवनिंग में अक्सर हम लोगों को कुछ ठंडा खाने का दिल करता है, तो उसके लिए आप ये mango ice cream milk shake को ट्राई कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो mango और उनको पील करके इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप किसी भी वैरायटी का mango यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब आपको एक जार ले लेना है, उसमें ये mango का जो ये पल्प है, जो पीसेस हम लोगों ने कट करके रखे हैं, उन्हें डाल देना है। थोड़े से mango के पीसेस मैंने अलग करके रख लिए हैं, उनको mango के जो ये पल्प है उसके छोटे-छोटे से चंक्स बना के रखे हैं ताकि उसे हम ऊपर से यूज़ कर सकें। अब मैं यहाँ पर Sugar ऐड कर दे रही हूँ। वैसे तो mango मीठा होता है, लेकिन आप थोड़ी सी इसमें Sugar ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो Sugar ऐड करी है वो फोर टीस्पून के करीब ऐड करी है। अब इसमें ऐड करेंगे फुल फैट Milk. तो यहाँ पे मैंने हाफ़ लीटर Milk का पैकेट लिया है, जिसमें से मैं 250 एम एल एक बार में डालूंगी और उसके बाद इसको हम लोग चला लेंगे मिक्सर में ताकि ये अच्छे से पिस जाए। और फिर इसके बाद हम लोग ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद अब इसमें हम लोग आइस क्यूब डालेंगे और जो बाकी का बचा हुआ Milk है उसको ऐड करेंगे और फिर उसके बाद इसको चॉन करेंगे। तो आपको यहाँ पर जो Milk लेना है, ये मैं कच्चा Milk का यूज़ कर रही हूँ, मैंने बॉईल नहीं किया है Milk को। कच्चे Milk को मिलाने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये काफ़ी थिक बनेगा। तो अब इन सारी चीज़ों को डाल के एक बार फिर से मैं इसको चला लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी कितना फ्रॉथी सा ये शेक बन के तैयार होगा। तो ये देखिए mango shake देखने में कलर इसका और बहुत ही फ्रॉथी तैयार हुआ है। अब इसको हम लोग निकाल लेंगे ग्लासेस में, जिसमें हमें इसको सर्व करना है। तो मैं ग्लासेस में निकालने के बाद फिर उसके बाद मैं इसमें ऊपर से और चीज़ें ऐड करूँगी इसको और रिच फ्लेवर बनाने के लिए इसका, और टेस्टी हो जाएगा ये और कुछ आपको अलग टेस्ट मिलेगा mango shake का। तो ग्लासेस में मैंने इनको निकाल लिया है। अब ऊपर से मैं इसमें यहाँ पर ऐड करूँगी ice cream. तो यहाँ पर मैं Vanilla Ice cream का यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी फ्लेवर की ice cream को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। शेक में आप ice cream ऐड करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से इसमें ice cream डालने के बाद मैंने जैसे कि आपको पहले बताया था कि कुछ mango के पीसेस को अलग कर लें और उनके छोटे-छोटे से आपको चंक्स बना लेने हैं ताकि हम लोग इसके ऊपर से उसको ऐड कर सकें। तो सभी ग्लासेस में मैं पहले ice cream को डाल दे रही हूँ। एक ग्लास और बचा है उसमें भी मैं डाल देती हूँ फटाक से, और फिर उसके बाद मैं इसके ऊपर से डालूँगी mango चंक्स।
तो थोड़े थोड़े से पीसेस आप ice cream के ऊपर चंक्स के रखते जाइए। फिर इसके ऊपर से थोड़ा सा आप डाल सकते हैं Dry Fruits. तो ये सारी चीज़ें मिल के ये शेक को एक अलग ही लुक देती हैं और एक अलग ही फ्लेवर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर Dry Fruits मैंने अपने पसंद के ऐड किए हैं, जिसमें मैंने यहाँ पर बादाम और पिस्ते को बारीक चॉप करके डाला है। आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना पसंद करें, आप इसको ऐड कर सकती हैं। तो इस तरह से ये बहुत ही टेस्टी सा mango ice cream shake बन गया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। Thank you for watching.